हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि घर में अगर चूहे हो गए हैं तो इनको बिना मारे कैसे घर से भगाए, क्योंकि अगर इनको दवाई डाल के हम घर में मारते हैं तो बहुत ही ज़्यादा हमें तकलीफ होती है। जैसे बहुत ज़्यादा ये घर में अंदर की तरफ घुस के मर जाते हैं, बहुत गंदी बदबू आने के बाद पता चलता है कि ये घर में मर गए हैं, तो बाद में सारा वो निकाल के साफ सफाई करना बहुत ही बड़ी मुश्किल बन जाती है। और अगर घर में चूहे होते हैं तो बीमारियां भी फैल सकती है और घर की बहुत महंगी चीजों को ये खराब कर देते हैं। तो इनको घर से भगाना बहुत ज्यादा जरूरी है, वो भी घरेलू तरीके से, जिससे कि कोई नुकसान भी ना हो और ये हमारे घर से चले भी जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ दवाई ली है, जो कि हर घर में इस तरीके से दवाई के पैकेट पड़े रहते हैं। दवाई जो भी हम लाते हैं पूरा डोज नहीं कंप्लीट करते और इस तरीके से आधी अधूरी दवाई पड़ी रहती है, एक्सपायर होते हैं तो ये खराब होती फेंक देते हैं। तो इसका अगर आप फेंक देने से पहले रीयूज करें तो बहुत ही बड़ी आपकी एक मुसीबत दूर हो सकती है, पर इसे आपको सही तरीके से सही जगह पे यूज करना होगा। वीडियो को एंड तक देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे हमें क्या क्या चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक बर्तन लिया है, उसके अंदर हमें लेना है गेहूं का आटा। यहाँ पे आप मैदा भी यूज कर सकते हो। और देखिए दो चम्मच के लगभग मैंने मैदा या गेहूं का आटा लिया है। आप अगर ज्यादा बनाना इसे चाहते हो, ज्यादा चूहे हैं आपके घर में तो और ज्यादा बना सकते हो। और यहाँ पे देखिए दो चम्मच के लगभग जो हमने लिया है गेहूं का आटा, उसके अंदर हमें डालना है एक बिस्किट। कोई भी मीठी चीज़ आप डाल सकते हो, जैसे कि शक्कर, गुड़ या फिर कोई भी और बिस्किट डाल दीजिए। ये मेरे पास ऐसे ही पड़ा हुआ था बिस्किट, जो कि थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो चुका था तो खाया भी नहीं जाएगा, तो मैं इसी का यूज़ करने वाली हूँ। दो चम्मच से ज़्यादा अगर आप आटा लेते हो तो उसके अकॉर्डिंग आप बिस्किट भी बढ़ा लीजिए, मीठी चीज़ जो भी डाल रहे हो उसको थोड़ा सा ज़्यादा कर लीजिए। अब देखिए इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। और हाँ, ये वीडियो आप किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुंचा वो मुझे पता चल सके। तो ये अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी डाल के हमें क्या करना है, इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है, इसका हम आटा गूंदेंगे। और आटा गूंदने के बाद हमारा काम होगा स्टार्ट, जो कि हम अच्छे तरीके से अगर करेंगे तो हमें हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। देखिए जो केमिकल वाली दवाई होती है, जो मार्केट से हम लेके आते हैं दवाई मारने के लिए चूहों को, वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। अगर घर में छोटे बच्चे हैं, कहीं मुंह में डाल ले या फिर हाथ वाथ ना लगा ले, ये डर हमेशा लगा रहता है। तो इससे अच्छा है कि कुछ ऐसा तरीका हम ढूंढे जिससे कि हमें कुछ करना भी ना पड़े, चले भी जाए।
जिससे कि चूहे।
और चूहे जब आप घर में होते तो आप देखना बहुत ही ज़्यादा गंदी बदबू आती है, क्योंकि उनके बच्चे भी वो देते रहते, बहुत ज़्यादा उनकी जो तादाद है वो भी जल्दी जल्दी बढ़ने लगती है। तो अगर एक दो चूहा दिख रहा है तो तुरंत इलाज कीजिए, वरना ये बड़ी मुसीबत बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सफाई का भी ध्यान रखना है। अगर रात के टाइम आप घर में कूड़ा कचरा रखते हो तो बिल्कुल भी ना रखे, बाहर फेंक के आए। और साथ ही में जैसे हम कई बार क्या कर दे, कोई खाने पीने की चीज़ ऐसे ही ढक के रख देते हैं, पर चूहे इतने आजकल शातिर हो चुके हैं कि उनको ढकी हुई जो प्लेट है ना वो निकाल देते हैं और खाना वो खा लेते हैं। तो ये भी गलती हमें नहीं करनी, अच्छे से उसे कोई भी चीज़ हो पैक करके रखना है जिससे कि चूहों को घर में कुछ खाने पीने के लिए ना मिले। और देखिए यहाँ पे आटा हमने अच्छे से गूंद लिया है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब हमें क्या करना है, इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेनी है। छोटे छोटे टुकड़ों में से निकाल लीजिए, बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत ज़्यादा छोटा भी ये गोला नहीं होना चाहिए। और जैसे कि मैंने कहा बहुत ज़्यादा चूहे हैं और पूरे घर में अगर आपको इसे रखना है तो उसके अकॉर्डिंग आटा थोड़ा सा ज़्यादा लीजिए। क्या होगा, बहुत अगर ज़्यादा चूहे हैं और ये आप कम बनाते हो तो पूरे चूहे इसे नहीं खाएंगे और सारे के सारे चूहे भी घर से नहीं जाएंगे। अगर एक दो भी चूहे बचते हैं ना, फिर से उनकी तादाद बढ़ जाती है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। उसके बाद हमें लेनी है कोई भी एक्सपायर पड़ी हुई दवाइयाँ या फिर ऐसी घर में जो पड़ी हुई दवाइयाँ होती ना, वो ले सकते हो। ऐसा नहीं कि ये चाहिए वो चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी लीजिए। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, ज़्यादा क्वांटिटी में ये दवाई हमें लेनी है। जैसे कि 10-15 अगर टैबलेट्स है तो वो भी ले सकते हो आप, या फिर 7-8 भी ले सकते हो। आप सोच रहे होंगे ये दवाई तो हम जब खाते तो हमारे लिए तो नुकसान नहीं करती है, तो जैसे चूहों के लिए कैसे नुकसान करेगी। तो एक बात का ध्यान रखिए, जब हम एक दवाई खाते तो नुकसान नहीं होता, फ़ायदा ही होता है, पर एक से ज़्यादा अगर खाते ओवरडोज हो जाता है तो ज़रूर हमें इसका बहुत ही ज़्यादा भयानक नुकसान हो सकता है। तो यही बात लागू होती है चूहों पे, तो इसी का हम फ़ायदा लेने वाले। तो यहाँ पे देखिए मैंने ना ये बहुत सारी टैबलेट्स ली है और इसे हमें पेपर में या फिर पॉलीथीन में इस तरीके से रखने के बाद इसे अच्छे से पाउडर करना है, थोड़ा सा बारीक इसे कर लीजिए। और ऐसे ही अगर आप टैबलेट डालोगे तो बिल्कुल भी चूहा इसे नहीं खाने वाला है, बहुत ज़्यादा शातिर होते हैं वो। और अगर आप इसे आटे में मिला के इसकी छोटे-छोटे गोले बना लेते हो तो वैसे भी चूहा नहीं खाएगा, क्योंकि उसकी ऊपर की परत उनको समझ में आएगा कि ये इसमें कुछ तो ऐसा मिलाया हुआ है जिसकी कि अलग अजीब खुशबू आने लगी है। और खाने पीने की खुशबू वो तुरंत सूंघ लेते हैं, इसलिए हमने मीठी चीज़ गेहूं का आटा मिक्स किया है और इसे कुछ अलग तरीके से यूज़ करेंगे जिससे कि आटा खाते खाते चूहों के अंदर ये दवाई भी जाएगी और इस दवाई का ओवरडोज होके उनको ज़रूर कुछ ना कुछ अनईजी महसूस होगा और ख़तरा महसूस होगा, जिससे कि वो तुरंत हमारे घर से भाग जाएंगे। तो ये सारा पाउडर मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, जो हमने आटे की छोटी-छोटी लोइयां बनाई है उसे हमें इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा करना है। और हाँ, आप अगर चैनल पे नए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी मेरे वीडियोस को शेयर करें, जिससे कि और लोगों को फ़ायदा मिले।
और जैसे कि मैंने कहा, हर बार मैं कहती हूँ कि कोई भी रेमेडी आप अगर घर में सफाई नहीं रखोगे और करोगे तो बिल्कुल भी आपको उसका असर नहीं दिखेगा, चाहे वो cockroach को भगाने के लिए कर रहे हो या फिर चूहों को या फिर जैसे चिपकली को। तो बस हमें क्या करना है, जो भी मैंने बताया है उसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। कई बार हम छोटी-छोटी गलतियां करते हैं जिससे हमारा जो रिजल्ट है वो अच्छे से नहीं आता है, फिर हमें लगता है जो हमने रेमेडी यूज़ की है वही पावरफुल नहीं है, पर ऐसा नहीं होता है। कुछ थोड़ी बहुत गलती होती है जिससे कि ये असर नहीं करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो आटा मैंने इस तरीके से रखा है उसके ऊपर ये हमें दवाई का पाउडर डालना है। लगभग आधे चम्मच के करीब मैं ये पाउडर डाल रही हूँ। मतलब, मतलब आप समझ सकते हो अगर आपको ज़्यादा बनाने हैं ये छोटे-छोटे गोले तो आप आटा ज़्यादा लेते हो तो आपको दवाई भी ज़्यादा लेनी है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम इसे बंद करेंगे। बिल्कुल भी ऊपर की तरफ दवाई का हिस्सा नहीं आना चाहिए, पूरे आटे की लेयर उसके ऊपर रखिए और अंदर की तरफ होगा पूरा दवाई का पाउडर। इससे क्या होगा, चूहों को बिल्कुल भी इसकी स्मेल नहीं आएगी। आटे की और बिस्किट की स्मेल सूंघ के वो जल्दी से जल्दी इसको खाने जरूर आएंगे और खाते खाते ये दवाई भी उनके पेट के अंदर जाने वाली है। बहुत ही ज़्यादा उनको अनईजी महसूस होगा या फिर वो खतरा महसूस करेंगे, जिससे कि वो ज़रूर हमारे घर से भागेंगे। अगर एक बार में आपको थोड़ा सा पूरा रिजल्ट नहीं दिख रहा है, मतलब चूहे तो कम हो गए हैं पर कहीं भी एक दो चूहे और दिख रहे हैं, तो तुरंत ये दूसरी बार भी रेमेडी यूज कीजिए, जिससे कि सारे के सारे चूहे भाग जाएंगे।
कोई भी चूहा ऐसा नहीं।
होना चाहिए कि जिसने ये गोले नहीं खाए हैं तो तुरंत आप एक दो बार इसे ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेगा। वैसे तो एक ही बार में मिलता है, अगर आप ज़्यादा गोले बनाते हो, आपके घर में चूहे कितने हैं उसके अकॉर्डिंग आपके दरवाजे खिड़कियों के ऊपर भी इसे ज़रूर रखें, क्योंकि रात के टाइम वहां से ही चूहे घर के अंदर आते हैं। और ये ट्रिक आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मैंने किचन के अंदर बहुत जगह पे इसे रखा है, जैसे फ्रीज के नीचे या फिर जहाँ पे हम आलू प्याज रखते हैं वहाँ पे भी आप ज़रूर रखिए। टेबल के नीचे भी रखना है, घर के कोने-कोने में रखिए, जिससे कि दीवारों से कोने-कोने से वो चलते रहते हैं चूहे। आपने देखा होगा बीच में से कभी नहीं चलते क्योंकि उनको डर होता है, तो कोने-कोने में से जरूर रखना है जिससे कि चूहा जल्दी से जल्दी इसे खाए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ।